अधाप, कैसे हैं आप? मैंने आपसे आपकी खरीयत पूछी और आपने मेरी बात समझ ली दरसल ये उस जबान का कमाल है जो हम भी जानते हैं और आप भी जानते हैं हम अगर एक जबान को समझते हों बहतर तरीके से तो हम अपनी बात को एक दूसरे तक पहुँचा सकते हैं आज के इस प्रोग्राम में हम अर्दू जबान को सीखने और समझने की कोशिश करेंगे आप जानते हैं अर्दू हिंदोस्तान ही की जबान है और एक बहुत ही शीरी जबान है जिहां इस जबान में मिठास है अब जब जब जबान को हम लिखने की कोशिश करते हैं तो आप अन्दादा लगा सकते हैं कि किसी भी जबान में सबसे छोटी इकाई होती है अल्फ़बेट्स यानि अंग्रेजी में अगर हम उन्हें कहेंगे तो लेटर्स हिंदी में कहेंगे तो अक्षर और अर्दो में कहेंगे तो हर्फ ह-A-R-F या हिंदी में आप हा और फा लिकर उपर अधरा लगा सकते हैं और फिर फा के नीचे बिंदी लगा सकते हैं तो अर्दो में होते हैं हर्फ जो अर्दो जबान की सबसे छोटी इकाई है अच्छा आपको ये भी बता दे कि हर्फ का पिलूरल है हुरूफ तो जाहरा आप जानना चाहरा होंगे कि अर्दू में कुल मिलाकर कितने हुरूफ हैं तो हम आपको बताते हैं अर्दू में कुल मिलाकर 36 हुरूफ है आप इन हुरूफ को स्क्रीन पर देख सकते हैं आप देख रहा होंगे, अर्दू का पहला हर्फ है अलिफ, इसके बाद बे, जी हाँ बे, फिर पे, आप और कर रहा होंगे, एक लकीर सी है, उसके नीचे तीन नुक्ते लगे हैं, उसके बाद ते, उसी लकीर पर दो नुक्ते उपर लगे हैं, उसके बाद ते, फिर से, अब उसी लकीर पर तीन नुक्ते उपर आगा हैं आगे बढ़ते हैं और आगे वाले हुरूफ को पहचानने के कोशिश करते हैं उर्दू का एक हर्फ है जीम जीम में एक नुक्ता होता है वैसे आप देख पा रहा हूंगे जीम के बाद चे यहां तीन नुक्ते आते हैं फिर हे और फिर खे खे के बाद डाल डाल के बाद डाल डाल के बाद जाल यहां उसी इमेज के उपर एक नुक्ता लगा हुआ है तो यह हुआ जाल अब आगे बढ़ते हैं तो हम इसे कहते हैं रे रे जे ये सीन, शीन, स्वाद, द्वाद, तोई, जोई, आइन, गैन, फे, काफ, काफ, गाफ, लाम, मीम, नून, वाव, हे, चोटी ये, और बड़ी ये, जिहां, आखिर के दो हर्फ, ये कहराते हैं, लेकिन, एक चोटी ये, ये वाली, और एक बड़ी ये, तो ये हो गया है, उर्दू के कुल 36 हुरूफ, शायद आपको सभी हुरूफ को एक साथ याद अखना मुश्किल लग रहा हो, लेकिन आप फि उर्दू के सभी 36 हुरूफ को हमने देख और समझ लिया है, सभी हुरूफ को और बेहतर तरीके से समझने के लिए, उन्हें उनकी शकलों के एतबार से, अलग अलग गरूप में बांट लिया गया है। आईए गुरूप के इतबार से उन्हें एक बार फिर से पहचानने और समझने की कोशिश करें पहले गुरूप में हमने सिर्फ अलिफ को लिया है दूसरा गुरूप बे गुरूप है इसका पहला हर्फ बे है जिसके नीचे एक नुक्ता आता है इस गुरूप के बागी हर्फ बे के ही शकल में लिखे जाते हैं लेकिन इन में नुक्तों और अलामत का फर्क होता है बे का अगला हर्फ बे है जिसके नीचे तीन नुक्ते आते हैं अगला हर्फ ते है इसके उपर दो नुक्ते आते हैं इससे अगला हर्फ टे है, इसमें इसी तरह के निशान पर तोई की अलामत आती है बे गुरूप का आखरी हर्फ से है, इसके उपर तीन नुक्ते आते हैं हुरूफ टेहजी का अगला गुरूप जीम गुरूप है, पहला हर्फ जीम जिसमें एक नुक्ता और दूसरा हर्फ चे है, जिसके बीच में तीन नुक्ते आते हैं इसी तरह हे की शकल भी वही है, मगर इसमें कोई नुक्ता नहीं है, उसे हम हे कहते हैं जीम गुरूप का आखरी हर्फ खे है इसके उपर एक नुक्ता आता है जिसे हम खे कहते हैं इसी तरह हुरूफ तहजी का एक गुरूप जो डाल गुरूप कहलाता है इसमें तीन हर्फ हैं डाल, डाल, जाल डाल पर कोई नुक्ता या अलामत नहीं है डाल पर तोई की अलामत है और जाल पर उपर एक नुक्ता लगाते हैं आईए अब रे गुरुप की तरफ चलते हैं इसमें चार हुरुफ हैं रे, अडे, जे और ये पहला रे, जिस पर कोई अलामत नहीं है दूसरा हर्फ अडे है, जिस पर तोई की अलामत है तीसरा हर्फ जे है, इसके उपर एक नुक्ता है चौधा और आखरी हर्फ ये है, इसके उपर तीन नुक्ते हैं ये रे ग्रूप का आखरी हर्फ है इस लवज को बोलने में मुहतात रहने की जरूरत होती है आईए अगले ग्रूप में मिलते जुलते दो हर्फ है सीन और शीन पहले हर्फ में कोई नुक्ता नहीं है दूसरे हर्फ में शीन पर तीन नुक्ते हैं आईए आगे चलते हैं हुरूफे तहजी में दो हर्फ हैं स्वाद और ज्वाद स्वाद पर कोई नुक्ता नहीं है और ज्वाद पर एक नुक्ता है आगे चलते हैं उर्दू के हुरूफे तहजी में दो हर्फ हैं तोए और जोए तोए पर कोई नुक्ता नहीं होता और जोए पर एक नुक्ता होता है आगे बढ़ते हैं और एक जैसे दो हर्फ हैं जिसे हम एन और घैन कहते हैं एन पर उपर कोई नुक्ता नहीं है और घैन पर उपर एक नुक्ता है इसके बाद फे और काफ ग्रूप आता है फे पर उपर एक नुक्ता होता है और काफ पर दो नुक्ते लगाए जाते हैं उर्दू हुरूफ तहजी के अगले ग्रूप में दो हर्फ हैं जिसे हम काफ और गाफ कहते हैं काफ पर एक निशान होता है और गाफ पर एक और अलामत निशान लगाया जाता है उर्दू हुरूफ तहजी का अगला ग्रूप लाम और मीम है इसके आगे तीन हर्फ हैं नून, वाव और छोटी है नून में एक नुक्ता होता है वाव और हे छोटी है अगला ये और आखरी हर्फ बड़ी ये है इस तरह हम ग्रूप की शकल में भी उर्दू के हुरूफ तहजी को बेहतर तरीके से समझ और पहचान सकते हैं तो आईए आगे बढ़ते हैं और अब एक-एक हर्फ को समझने के कोशिश करते हैं ये है अलिफ उर्दू का पहला हर्फ इसे हम उपर से नीचे की तरफ लिखते हैं आप एरो देख रहे होंगे, एरो के निशान है, ये उपर से नीचे की तरफ आ रहे हैं और आपको शाद बताने के जगुत नहीं कि अर्दू का ये पहला हर्फ होता है अलिफ से कई लफ हम बोलते हैं अलिफ से अल्ला, अलिफ से आलू, वगरा वगरा आए आगे बढ़ते हैं और अर्दू के दूसरे हर्फ को हम पहचाने के कोशिश करते हैं दूसरा हर्फ अर्दू का है बे ये एक सीधी लकीर है एक तरह की छोटी सी प्लेट और इसके दोनों तरफ नोक निकली हुई है और इसके नीचे एक नुकता है तो ये हुआ बे अब बे जैसी शकल के ही कई हुरूफ हैं उनको हम एक साथ आसानी से समझने के कोशिश कर सकते ह अगर इन हुरूफ में फर्क है तो नुकतों का या किनी निशानात का जिने हम अलामाद भी कहते हैं तो ये हुआ बे अर्दू का दूसरा हर्फ है आगे बढ़ते हैं और इसी निशान के साथ में अगला हर्फ पहचानने के और याद रखने के कोशिश करते हैं ये कहलाता ह पे, जी हाँ, वही निशान नीचे तीन नुक्ते आगा हैं, इसका अगला हर्फ ते कहलाता है, यानि दो नुक्ते अगर उसी निशान के ऊपर आगा हैं, तो यहुआ ते, और आगे बढ़ें, आपने देखा होगा एक निशान सा बना हुआ है, इसको हम तोई भी बोलते हैं, और आगे चलकर आप देखेंगे कि तोई अपने आप में एक हर्फ भी है, और एक निशान के तौर पर इस्तेमाल होता है, तो यह हुआ कुल में लाकर टे, उर्दू का एक और हर्फ, वैसे टे से बहुत से लफ़ज़ आप खुदी बना पाएंगे, टे से टमाटर मिसाल के तौर पर, आगे बढ़ते हैं, अर्दू के और हर्फ को पहचाने के कोशिश करते हैं, यह हर्फ अर्दू का है से, यानि तीन नुक्ते उपर आएंगे, और यह कहलाता है से, से से साबत, अब आप शकल कुछ बदली हुई देख रहा होंगे, यहां से अर्दू के दूसरे ह हर्फ शुरू होते हैं, और इन्हें हम एक निशान के तौर पहचान सकते हैं, और इस निशान के साथ में आप गोर कर रहा होंगे कि एक नुक्ता लगा हुआ है, तो यह हर्फ कहलाता है जीम, यह हर्फ कहलाता है जीम, आप यहां पर भी एरो देख रहा होंगे, यह बाएं तब ये बनता है जीम अब इसी निशान के ओपर नुक्तों के फर्क से आप अलग-अलग आगे आने वाले हर्फ पहचान सकते हैं तो आगे बढ़ते हैं जीम के आगे आता है चे जिया आपने गोर किया हुआ वही निशान बाएं हाथ से शुरू हो रहा है और बाएं हाथ के इसी तरफ आगे बढ़कर ये घूमना शुरू हो जाता है और एक चान किसी शकल बनाकर खतम होता है और इसके साथ आते हैं तीन नुक्ते कहलाता है ये हर्फ चे और आगे बढ़ते हैं अगर हमने बिना नुक्तों के ये निशान बना दिया है तो ये कहलाएगा हे वही लि चान के ओपर एक नक्ता बना हुआ है जिसे हम कहते हैं खए यह एक बहुत ही आहम हर्फ है आम तो उड़ते यह कुछ जबानों में इस तरह का हर्फ नहीं आता है तो हमें खए कहना सीखना पड़ागा और याद करना पड़ा लिखने के तरीका वही बाएं हाथ से हम लिखने करेंगे दाई तरफ थोड़ता आगे बढ़कर हम एक चांड की शकल बनाएंगे और फिर एक नुक्ता उपर लगाएंगे खैसे खर्बूजा बहुती मीठा फल होता है और खैसे खराबी खैसे खुबी जी हां कई लवस बनते हैं जिन्हें हम आगे सीखेंगे आगे बढ़ते हैं और कुछ और हुरूफ हम बता चुके हैं खरूफ हर्फ का पिलूरल है तो कुछ और हर्फ को पहचानने के कोशिश करते हैं यह हर्फ है दाल जी हां दाल हम दाल खाते हैं लेकिन यह हर्फ का नाम ही दाल है इसका निशान आप देख रहा हूंगे किस तरह हम बनाते हैं एरोस आपको बता रहा है कि उपर से हम इसको बनाना चूरू करते हैं और नीचे के तरफ थोड़ा सा एक कौन एक मॉड बनाते ह हम इसको बाएं हाथ के तरफ ले जाके इसको खुतम कर देते हैं और यह कहलाता है दाल आप इसी निशान को एक अब फिर से देख रहा हूंगे के रंग किस तरह से उपर से नीचे के तरफ आता चला जा रहा है और यह दाल को पूरी तरह आपको दिखा पाता है आगे बढ़त चुकि है इससे पहले आप टे में तुए को समझ़ चके हैं तो यह ही अधाल के ऊपर तुए का निशान बना हुआ है यह उपर से नीचे के तरफ यह निशान twenties बना जाता है यह हर्फ लिखा जाता है तो यह अधागे पर फिर भी गोडरकर ल्यूकर कि непहाते हैं वह हम तो już उपर से पहले आदे हिस्से तक आता है उसके बाद में नीचे तक हम लाकर लकीर को थोड़ा सा पैन को उपर लाते हैं और फिर हम इसको दाई तरफ घुमा देते हैं सीधा हाथ के तरफ एक गोल के साफ पेट कर निशान जैसे बनाते हुए और जब लाकर हम उसी लाइन के नी जाल आगे बढ़ते हैं वही निशान दाल वाला और दाल के उपर हमने एक नुक्ता लगा दिया तो यह बन गया जाल आप इसका लिखने के तरीखा बहुभी समझ चुके हैं उपर चाह में लिखना शूरू करना होता है और हम नीचे के तरफ लाकर बाई तरफ थोड़ा सा हम मौड देते हैं और एक नुक्ता जब लगाते हैं तो यह बन जाता है जाल अगला हर्फ दूसरी शकल का है यहां से दूसरे हर्फ शुरू होते हैं और यह हर्फ कहलाता है रे रे जी हां रे के लिखने का तरीका भी वही है उपर से हम इसको लिखना शूरू करेंगे हैं या फिर हमें तोए का निशान भी इस्तेमाल करना होता है इसी निशान के उपर यह हम आगे जानते हैं तो पहले हम इसे समझ लें यह निशान कहलाता है रे आप समझ भी चुके हैं और उमीद है कि आप लिख भी रहे होंगे अगर आपके पास पैन कलम होगा तो तो नीशे के तरफ लाईए और रे का निशान बनाईए और उपर तो आप लिखेंगे तो यह बन जाता है रड़े जियां आगे बढ़ते हैं और रे के उपर हमने एक नुक्ता लगाया है रे को लिखने का वोई तरीखा उपर से नीशे के तरफ लाका बाएं हाथ के तरफ यह एक अलग तरह का हर्फ है ऐसी आवादें हर जबान में आम तो चे नहीं होती है यह किलाता है यह जियां इजाला इसे लफ बनता है तो यह यह किलाता है और रे के उपर आप गोर कर रहा हूंगे रे का निशान है और इसके उपर तीन नक्ते लगे हुए हैं आगे सीन जी हां सब अगर हमें लिखना होगा तो हम सीन से लिखते हैं तो यह हुए सीन लिखने का तरीका आप समझ रहा होंगे सीधे हाथ के तरफ से यह शुरू होता है एरोज आपको बता रहे हैं और हम एक हम आम तोर से इसको शोशा बोलते हैं उपर की तरफ कलम हमें लाना ह फिर हम नीचे लाएंगे तो थमाज़ लिए दो छोटे चांद हम पहले बनाएंगे उसके बाद में एक नीचे काफी डैप्थ में गहराई के साथ में एक बड़ा चांद बना देंगे तो ये बन जाता है सीन इसी सीन को आप रंग भरते हुए जब देखेंगे तो बहुत भी हो गया सीन को लिखना आप सीख चुके हैं सीधा हाथ से शुरू करिए और एक शोशा उपर बनाएए फिर दूसरा शोशा उपर तक लाके गहराई के साथ में एक बड़ा चांद बना दीजिए तो ये बन जाता है सीन और इसको पर हम तीन नुकते लगाते हैं तो ये बन ज करके का य GSA करें ये हर्फ हम एक हर्फ सेन हमने पहले समझा था पढ़ा था आपको याद होगा वह भी सा की आवाज नकालता है और सब सीन से लिखा जाता तो लेकिन ये हर्फ पर सौद लिखने का तरिक दिया ऐरोज अब को बता रहे हैं के पहले आप सीधे हाथ के तरफ एक नोक जो है कलम की उसको ले जाईए और घुमाते हुए एक छोटा सा हिस्सा बनाईए और फिर उसी जगा पर लाकर मिलाकर एक गोला सा बनेगा एक आंक सी बनेगी और ये गोला बनने के बाद में फिर आपको कलम को नीचे ले जाना है और चान की तरह नीचे उतार कर इसक तो यह बन जाएगा स्वाद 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 से भी कुछ लफ बनते हैं उर्दू में मिसाल के तो पर साले तो आगे बढ़ें और हम देखें कि इसी स्वाद के ओपर एक नुक्ता लगाने से कौन से लफ बनता है गोर किया आपने उसी तरह का स्वाद लिखा हुआ है ने बहुत जब्ठ कर लिआ जब्द लफ जौद से लिखा जाता है आगे बढ़ते है यह आ गए है आपकी जानी पहचानी तोई जिया हर्फ है हाला कि यह लेकिन हर्फ कहलता है तोई और तोई का हम इस्तेमाल अलामत यशन के तरप हिए करते हैं आपने गोर्फिए हई तो तोई का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन ये तोई अपने आप में अलग से एक हर्फ भी है, जी हां, लेटर, या अंग्रेजी में हम इने लेटर कहेंगे, या हिंदी में हम कहें हैं तो अक्षर, ये है तोई, और इसी तोई के साथ अगर एक नुक्ता हम लगाते हैं, तो वो इस तरह आगे देखिए, देखा आपने, वो ही तोई लिखा हुआ है, उपर से हम कलम को ला रहा हैं, नीचे तक लाकर दाइं तरफ मोड़ देते हैं, और एक छोटे से आँख की शकल बनाते हैं, और ये बन जाती है तोई, और फिर जब हम एक नुक्ता लगाएंगे इसके जी हाँ, आइन जो हर्फ है, ये हमें सीखना जरूरी है, क्योंकि इसको हम थोड़ा हलक से बोलते हैं, आइन, लिखने के तरीका आप समझ रहा होंगे, इसको दरसल हम उल्टे हाथ की तरफ पहले ले जाएंगे, थोड़ा सा, और फिर इसको सीधा हाथ की तरफ उपर की तर जाता है, और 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 नक्ता लगाने से बन जाता है घैन, जी हाँ, आपने गोर किया होगा, बिल्कुल वैसे ही एन लिखा हुआ है, उपर से नीचे की तरफ हमारा कलंग घूमेगा, और फिर उपर जाएगा, और फिर ये सीधा हाथ की तरफ खुला हुआ एक चांड बन एक घुंडी से बनाई है, जी हाँ, तो पैन को हमें काफी वहाँ पर रोक कर निशान मोटा करना है, उसके बाद में फिर हमारे एरो दिखा रहा हैं कि हमें उल्टे हाथ के तरफ घूमना है, और हमें बिल्कुल बे, आगर आपको याद हो तो बे की शकल में निशान बना द बनेगा फे, फे के उपर एक नुक्ता, यह हम इस तरह भी बोलते हैं, तो यह हुआ फे, फे से फाइदा, अगर हम उर्दू सीखेंगे, तो बहुत से हर्फ हमें समझ में आएंगे, हम बहुत से लफ़ पहचान पाएंगे, और हमारी बाचीत करने का अंदास और बढ़ जा जाएगा, बहतर हो जाएगा, चलिए, फाइदे की बात करते हैं, और आगे वाले जो हरूफ रह गए हैं, उनको सीखते हैं, फे के बाद आता है, काफ, यह हर्फ भी ऐसा है, जो अर्दू के लिए बहुत खास है, क्योंकि अक्सर जबानों में यह हर्फ नहीं होता है, मिसल नीचे जब बिंदी लगाते हैं, तब वो बनता है, काफ, जी हाँ, यह लेटर कहलाता है, आप ठीक समझे, काफ, लिखने का तरीका, जाहर हम नकते बाद में लगाते हैं, तो अभी नकतों पर ध्यान न दें, एरो के साथ में हमारा कलम एक मोटा सा निशान बनाएगा, उस काफ से करीब, हम और आप करीब होते जा रहा हैं, जैसे जैसे हम अर्दू के हर्फ पहचानते जा रहा हैं, उमीद आप इनको लिखते जा रहा होंगे, और इन हर्फ को जैसे जैसे हम पहचानेंगे, तो हम इनकी और भी प्रैक्टिस करेंगे, और हम बहतर तरीका से जब ल और आगे बढ़ें देखें काफ के बाद वाला हर्फ कौन सा है काफ के बाद लफ जब हम बनाते हैं तो देखते हैं कि एक हर्फ है काफ जी हाँ, यानि हिंदी का सीधा का बिना बिन्दी के हिंदी में जो हर्फ होता है या अक्षर होता है काफ इसी तरीका से ये उर्दू का काफ है लिखने का तरीका अजरा सा आपको अलग दिखेगा क्योंकि जो निशान आपको सीधे हाथ के तरस सबसे उंचा दिख रहा है ये निशान दरसल मरकस कहलाता है उपर का खाली हिस्सा और इसको हम बाद में बनाते हैं पहले हम कलम को जहां से एरो आपको दिख रहा होगा यहां से लिखना शुरू करते हैं और बाई तरफ हम घूम जाते हैं बिलकुल बे पे या टे की तरह घूम कर हम इसको पूरा कर लेते हैं और अब हम एक मरकस लगाते हैं और या उपर के एक निशान से तिरसा निशान बनाते हुए उस लाइन पर लाकर जोड़ देते हैं जहां से हमने यह काफ बनाना शुरू किया है यह हर्फ बनाना शुरू किया है यह हो गया है काफ तो अब काफ इससे पहले वाला अगर आपको फिया दोगा जो दो नुक्तों के साथ आता था और यह है काफ काफ से मिलता जुलता अगला हार्फ है और इसको बहुत आप आसानी से याद रख पाएंगे सिर्फ इसमें जरा था फरक है अगर आप काफ को गोर ते देख रहे हैं तो अगला हर्फ पहचानिए इसे कहते हैं गाफ और ये भी गोर करियेगा कि काफ और गाफ में क्या फरक मनता है जी हाँ बिलकुल काफ की तरह ही हम ये लिखेंगे और यहाँ पर जो हमने आपको याद होगा कहा था कि हम काफ के उपर मरकज लगाते है यानि उपर वाला जो हिस्सा है ये मरकज कहलाता है और यहाँ आप गोर कर रहे होंगे कि यहाँ दो मरकज लगाए गाए है यानि एक मरकज एक लाइन मिलाने के बाद में हमने एक और लाइन सी के पेरल समानांतर हमने खेंच दिये तो ये कहलाता है गाफ आईए आगे बढ़ें और कुछ हुरूफ और रह गए हैं उनको हम पहचानने के कोशिश करते हैं सभी हुरूफ या उर्दू के हर्फ बहुत महतपूर्ण हैं इंपॉर्टेंट हैं और इनसे बहुत से लफ़ बनते हैं इसलिए हमें सभी हर्फ को बहतर तरीका से लिखना और पहचानना आना जरूरी है आगे का हर्फ कहलाता है लाम लब पे आती है दौा बन के तमना मेरी लब होटो को कहते हैं आपने सुना होगा लब पे आती है दौा बन के तमना मेरी जिंदगी शम्मा की सूरत हो ख़दाया मेरी है ख़दा मेरी जिंदगी उस शम्मा की तरह हो जो सब को रोशनी देती है तो लाम से लब और लब माने होट ये लाम है और किस तरह लिखते हैं आप अंदास करियेगा एरो आपको इशारा कर रहा है कि उपर से ये लाम हम बनाना शूर करेंगे नीचे के तरफ लागा बाई तरफ मोड़ देंगे और ये कहलाता है लाम अगर हम अंग्रेजी में इसे स्पेल करें तो ल, डबल, ए, म, लाम और हिंदी में ल, ल, येака की मातरा और मा लिखा तो ल, ल, अगला हर्फ मीम है मा में बढ़ई की मातरा और म, मीम या अंग्रेजी में एम, डबल, ई, ए, एम, मीम जी, आप गोर कर रहा हुंगे कि एरो हमें इशारा कर रहा है और यही एक मोटा सा निशान बनाएंगे और उसके बाद में हम बाईं तरफ घूमेंगे और थोड़ा सा घूमने के बाद में एक सीधा हमें सीधी लकीर लाना है अलिफ की तरह का आप बोर करें मीम पर उपर वाला हिस्सा अठादें तो उर्दू का पहला आप आपको याद होगा यह अलिफ बन जाता है लेकिन यह मीम इस तरह बनता है और मीम से मत मीम से मोड और हमारे लिए आप मोड से ज़्यादा आहम है आगे बढ़ना क्योंकि हमें आगे के बचे वे हरूफ को समझजना है मीम के बाद आता है नून अब बहुत आसानी से समझ सकते हैं सीधा एक चांड की शकल में हम एक गोला बनाते हैं लेकिन यह दाईं तरफ से सीधा हाथ की तरफ से शिरू होता है एरो बता रहा है और बाईं हाथ की तरफ गूम जाता है और इसका जो पेट बनता है यानि अंदर का खुला हुआ हिस्सा उसमें हम एक नुक्ता लगाते हैं तो यह कहलाता है नून नून से नहीं आगे बढ़ें और अगला हर्फ देखें यह हर्फ है वाव आप गोर कर रहा हैं को उपर का हिस्सा काफी हमें थोड़ा सा मोटा बनाना पड़ता है पैन को आप वहीं घुमाएए थोड़ी सी दूर तक या थोड़ी देर तक और उसके बाद में नीचे के तरफ लाकर एरो दिखा रहे हमें बाई तरफ घूम जाना है और यह शकल बनती है वाव की इसके बाद यह हर्फ कहलाता है हे यह यह सीधा एक गोला है सीधे हाथ के तरफ सम्शू करते हैं बाई तरफ घूम कर हम उसी जगह पर इस निशान को पहुंचा देते हैं लेकिन आप गोर कर रहा हूंगे दाई तरफ का हिस्ता थोड़ा थोड़ा हमारा मोटा होता है उनसे जो लफ बनते हैं उनकी तो खुबसूरती से सारे अर्दू में चाशनी से आ जाती है उर्दू के यह हर्फ यह कहलाता है और इसको हम छोटी यह कहेंगे क्योंकि यह उर्दू में दो तरह से लिखी जाती है और इसलिए इसकी शकलें भी अलग हैं और इसलिए हम इनको छोटी यह और बड़ी यह जाहर जब मैं चोटी बोल लाँ तो आप समझ गया हूंगे दूसरे यह बड़ी यह कहलाएगी तो पहले हम छोटी यह समझ लें लिखने के तरीका आपके सामने है स्क्रीन पर सीधे हाथ की तरफ से हम कलम को रखते हैं और उल्टे हाथ की तरफ घूमते हैं थोड़ा सा तिर्शा होकर उसके बाद में हमारा कलम तिर्शा होता चला जाता है यहां तक कि घूमकर एक चांड की शकल फिर बनाना शूरु करता है और यह जो गहराई मिलती है ये को बड़ा एक खुबसूरत शकल देती है और ये कहलाती है चोटी ये चोटी ये का इस्तिमाल आम तोर से बड़ी ई की मातरा के लिए होता है जो साथी हमारे हिंदी जानते हैं वो बड़ी का इस्तिमाल समझते हैं तो यह का च्छोटी कीसैमाल बड़ी ए की तरह भी होता है और विसे अलग से हर्भ भी होता है हम लिखेंगे यद कदा हम यह कैस्णमाल करेंगे लेकिन यह किस तरह बाद में लिखेंगे हैं भूह हम आगे सीखेंगे हर अर्दू हर्व को समझना चाहरा हैं और करीब करें हम उसके खत्म तक पहुंच गाएं क्योंकि मैं आखरी हर्फ आपके सामने ला रहा हूँ और आप ठीक समझे आपको सही आदे ये हर्फ कहलाता है बड़ी ये जी हैं उर्दो का आखरी हर्फ बड़ी ये और लिखने का तरीका जी हैं ये ठोड़ा सा हमें रौम रखना पड़ेगा अपने बाएं亓ा हाथ की तरह थोड़ा सा ज्यादा अगर हम सिंटर लाइन अगर लेँगे तो वहां से कलम और बाएं की तरफ ले जाएंगे और फिर दाएंगे तरह गूमेंगे तो एक सीधी लखेर आथी है और ये किलाती है, बड़ी ये, अर्दू का आखरी हर्फ, आम तोरसे जब हम पुरे हरुफ तहजी यानि पुरे अर्दू के जो हर्फ होते हैं, जब उनको हम एक साथ कहना चाहते हैं, जैसे अंग्रेदी में हम कहते हैं A से Z तक, तो अर्दू में हम कहेंगे अलिफ से ये तक जी हैं, तो हमने अलिफ से ये तक सभी हुरूफ को देखा, समझा और खासकर हमने उनके लिखने के कोशिश की आप यकीन मानिये, अगर अर्दू के हम ये हर्फ लिखना सीख जाएं और लिखने दे पहले हैं, दरसल हमें पहचानना जरूरी है हम पहचानने लगें, तो हम अर्दू सीखने के बहुत नजदीक पहुँच गए हैं अब आईए हम बाचीत के दूसरे हिस्से में जाते हैं और कोशिश करते हैं किस तरीका से इन हुरूफ को हम याद कर सकते हैं समझ सकते हैं, तो उसके लिए जरूरी है कि हम अपनी बात को दोहरा लें अब तक हमने जो बात आपस में की है, उसमें आहम जो नुकते हैं या आहम बाते हैं उनमें से पहली बात ये कि अर्दू हिंदूस्तान ही के जबान है और इस जबान में सबसे चोटी काई हर्फ कहलाती है जैसे हिंदी में अक्षर या अंग्रेदी में लेटर तो अर्दू में हर्फ हर्फ का पिलूरल हुरूफ है और हुरूफ अर्दू में 36 होते हैं अलिफ से ये तक 36 हुरूफ हैं इनको हमने पहचानने की कोशिश की है उमीद है कि ये हर्फ समझ कर आप बहतर तरीका से अर्दू को सीख पाएंगे समझ पाएंगे और ज्यादा आपको रवानी आएगी आप तेजी से अर्दू के नजदीक पहुँचेंगे हमारी शुब कामना आपके साथ हैं आज की बात्चीत इतने ही आगे किसी और प्रोग्राम में आपसे मलाकात होगी तो उर्दू को और बहतर तकित से जानने और सीखने की कोशिश करेंगे हाला झाला झाला